हलो दोस्तों दिस इस यूनिक इंडियन लाइफस्टाइल यूटूब चैनल और आज मैं आपको गरम मसाले की रेसिपी देने वाली हूँ जो की बहुत ही कम इंग्रेडियन्ट से मैंने त्यार किया है तो सबसे पहले जीरा मैंने 1500 ग्राम लिया है लगवर 75 ग्राम लाइची छोटी लाइची लिया है लोंग को 25 ग्राम ही लिया है और दालचीनी भी मैंने 25 ग्राम और 25 ग्राम ही गोल मिर्च भी लिया है क्योंकि यह तीकी होती है इसलिए मैंने थोड़ा कम ही लिया है तो सबसे पहले एक पती ले या फिर कड़ाई को गरम कर ले और उसके बाद इन सारे समागरी को आप एक एक करके उसमें डाले और हलका सब मॉइस्चर निकल जाने तक ही भुने उसे ज्यादा बिल्कुल नम भुने नहीं तो उसके जो भी फ्लेवर होती है वो निकल जाएगी तो आज मैं आपको बिल्कुल ट्रेडिशनल वे में गरम मसाले की रेशिपी बताने वाली हूँ जो की बिल्कुल ऑथिंटिक होगी और काफी टेस्टी भी होगी जो की किसी भी खाने में डालने पर थोड़ी सी भी डालने पर उसका साथ लगवक दस गुना बढ़ जाएग जो कि मैंने बहुत एकम इंग्रेडेंट से बिल्कुल पांच सामगरी से ही तियार करके दिखाया है जिसमें कि बहुत सारे लोग इसमें तेजपत्ता, जावित्री, स्टार, निश्व अगरे भी डालते हैं लेकिन यह के इन मानियें दोस्तों इन पांच सामगरी से भी आप गरम मसाला त्यार करके अपने खाने में चार चान लगा सकते हैं उनके स्वात को लगभग तस कुना बढ़ा सकते हैं यह देखिए लगभग दू मुनिट तक मैंने इसे भून लिया है लगभग कुड़कुड़ा होने तक है और ज्यादा बिल्कुल यह ना भूने इसे और भूनने के बाद इसे का वे मुखना बढ़ा सकते हैं यह दूए लिए तक मुखना घुक्त दूए बाधार बढ़ां में के सी • दूए बढ़र और ने कमा sacred मूस शुद्ध त्यार होते हैं और हमारे शहएत के लिए बहुत ही अच्छी होती है तो फ्रेंड्स एक बार इस रेशिपी को जरूरों ट्राई करें और अच्छी लगे और इससे भी ज़्यादा अगर आपको बारिक चाहिए तो इससे आप चान लीजिए और मोटे वाले को किसी और रेशिपी में और पतली वाले को आप अलग रेशिपी के लिए रख लीजिए अब यह देखिए प्लेट में डाल लिया है अब इसे ठंडा होने के बाद मैंने ब ही पिसकर रखे तो ज्यादा अच्छा होगा तो फ्रेंस थैंक्स वर वाचिंग टेक कियर बाई